तो my dear student, आज की इस वीडियो के माध्यम से BA First year के फ़र्स्ट सेमेस्टर geography यानी भूगोल का पूरा का पूरा मॉडल पेपर question paper प्रस्तुत करूंगा और इस मॉडल पेपर question paper से आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आपको सबसे पहले पता चल जाएगा कि भूगोल का जो पेपर होगा फर्स्ट सेमेस्टर का, फ़र्स्ट ईयर के यानी BA First year के फ़र्स्ट सेमेस्टर का, वो किस प्रकार का होगा और इसमें से कॉमन क्वेश्चन कौन कौन से हैं जो आपकी परीक्षा में हमेशा रिपीट होने वाले हैं और हमेशा रिपीट भी होते रहेंगे। तो उन कॉमन क्वेश्चन के बारे में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप उनको तैयार कर लेंगे तो आपके एग्जाम में आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, ये बी ए बी एस सी वाले स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है जो कि फ़र्स्ट ईयर के फ़र्स्ट सेमेस्टर के हैं। प्रीवियस ईयर का मॉडल पेपर हालांकि इसी वर्ष का है, ठीक है, और सब्जेक्ट Geography है और प्रश्न पत्र यानी question paper का नाम फिजिकल Geography यानी कि भौतिक भूगोल। समय दो घंटे का मिलता है, परीक्षाएं लिखित होती हैं, पचहत्तर का पूर्णांक होता है। खंड आ सबसे पहले आएगा और खंड आ में आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और क्वेश्चन का आंसर करने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी जाती है, इनको पढ़ लेना। यहाँ पर यही लिखा होता है कि अति लघुत्तरीय में से आपको कितने प्रश्न करने हैं और उसका उत्तर कितने शब्दों में देना है और आपको उस हर एक क्वेश्चन के उत्तर देने पे कितने नंबर मिलेंगे, यही सब लिखा होता है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि जुरैसिक काल के बारे में बताइए। बहुत कम आता है, इग्नोर कर दीजिए। हमारा उद्देश्य यही है, जिन प्रश्नों की उम्मीद ज़्यादा है आने की या फिर बार बार परीक्षा में पिछले वर्षों में रिपीट हो, उन्हीं को बताना है, ठीक है आपको बस। दूसरा क्वेश्चन है कि प्लेट का रचनात्मक किनारा बताइए, बहुत कम आता है, इसको भी इग्नोर कर सकते हैं। रासायनिक अपक्षय, ये भी आप सभी के लिए हंड्रेड परसेंट तो नहीं है, लेकिन साठ परसेंट से सत्तर परसेंट उम्मीद एक प्रश्न आ सकता है। छत्रक शिलाएँ भी बहुत कम आता है, इसको भी आप इग्नोर कर सकते हैं। यू आकार की घाटी रामबाण क्वेश्चन है, यू आकार की या फिर वी आकार कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो यू आकार ज़्यादा आता है, तो यू आकार की घाटी के बारे में आपको जरूर तैयार कर लेना। रामबाण क्वेश्चन है, हमेशा रिपीट होता है और हंड्रेड परसेंट इस बार भी उम्मीद है कि फंसेगा ही फंसेगा। क्वेश्चन नोट कर लीजिए, ओके। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सूर्य सूर्य तप, ये भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, हमेशा रिपीट होता है, इस बार भी पूरी उम्मीद एक प्रश्न आएगा, नोट कर लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि लू, लू आप लोग जानते होंगे जो गर्मी के महीने में लू चलती है, उससे संबंधित क्वेश्चन है। ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, कई बार रिपीटेड है, तो इस बार भी उम्मीद है फंस सकता है, तो इसको भी नब्बे परसेंट उम्मीद मान के चलते कि आ सकता है, ठीक है। चक्रवात और प्रतिचक्रवात दोनों रामबाण क्वेश्चन है, इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन फंस जाएगा, या फिर चक्रवात आएगा या फिर प्रतिचक्रवात प्रति चक्रवात आएगा, ठीक है। 99% उम्मीद है प्रश्न फंस जाएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको भी। चक्रवात और प्रतिचक्रवात दोनों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि महासागरीय लवणता क्या है। तो महासागरीय लवणता भी कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ये भी आप लोगों के लिए सत्तर से अस्सी परसेंट महत्वपूर्ण एग्जाम के लिए, नोट कर लीजिए इसको भी।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि जैवमंडल से क्या अभिप्राय, ये भी क्वेश्चन बार बार रिपीट हुआ है, तो जैवमंडल से जुड़ा क्वेश्चन आएगा, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है, ठीक है। तो अति लघुत्तरीय में से कौन कौन से क्वेश्चन पिछले वर्षों में रिपीट हुए हैं और कौन कौन से इस बार आ सकते हैं, उनकी जानकारी आपको मिली। जो जो प्रश्न आ सकते हैं उनके बारे में मैंने आपको बताया, उनको आपको जरूर तैयार कर लेना है। और इन सभी प्रश्नों का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी भी जानकारी हम आपको भी दे देंगे, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए, मतलब कि नेक्स्ट खंड जो है वो खंड बा है। यहाँ पर आपको दीर्घ उत्तर सॉरी लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। और लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर देने से पहले इसमें भी कुछ दिशा निर्देश दी गई कि भैया लघु उत्तरीय के कितने क्वेश्चन करना है, उसका आंसर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएंगे, पूरी दिशा निर्देश लिखी है, इसको पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़िएंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है लघु उत्तरीय का, नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट फंसेगा। पृथ्वी की आंतरिक संरचना का वर्णन कीजिए, और हमेशा फंसने वाला क्वेश्चन है और इस बार भी फंसेगा, यानी कि अंदर का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा है पृथ्वी का, यानी कि अर्थ का, जो कि रामबाण क्वेश्चन हमेशा रिपीट होता है, इस बार भी फंसेगा, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भू संतुलन को परिभाषित कीजिए एवं प्राट के विचारों के विषय विषय में बताइए। तो इतना तो प्राट के बारे में गारंटी नहीं, लेकिन भू संतुलन गारंटी वाला क्वेश्चन हमेशा फंसता है, इस बार भी फंसेगा, भू संतुलन नोट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि उचित उदाहरणों के साथ चट्टानों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए, यानी कि जो चट्टान होते हैं बहुत सारे, तो चट्टान जैसे आप डालेंगे गूगल पे तो आपको बहुत सारे चट्टानों के बारे में जानकारी दिखेगी और आपको उन सभी चट्टानों के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना है, ठीक है। हालांकि सेम टू सेम क्वेश्चन आने की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन कई सारे जो चट्टान हैं उनसे जुड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगला क्वेश्चन कि हेमानी द्वारा ठीक है निक्षेपात्मक अवस्थल रूपों का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन बहुत कम आता है, आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। अस्थायी पवने क्या है, ये क्वेश्चन आ सकता है, इसकी उम्मीद है तो नोट कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को, ठीक है। मतलब कि हंड्रेड परसेंट उम्मीद नहीं, लेकिन पचास साठ परसेंट उम्मीद एक प्रश्न आ सकता है, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि चक्रवात की उत्पत्ति के कारणों की व्याख्या कीजिए एवं चक्रवातों का वर्गीकरण भी कीजिए। चक्रवात की उत्पत्ति कैसे हुई, उसके कुछ कारण से उनके बारे में लिखना है, ठीक है। और हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है चक्रवात वाला, तो ये फंसेगा, नोट कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महासागरीय निक्षेप क्या है, इनका वर्गीकरण भी कीजिए। तो महासागरीय निक्षेप क्वेश्चन हमेशा तो रिपीट नहीं हुआ है, लेकिन कुछ परीक्षाओं में आया है, इसलिए इसको हम साठ परसेंट वाली कैटेगरी में रखेंगे, मतलब साठ परसेंट उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है। तो नोट कर सकते हैं, मतलब इसका आंसर तैयार भी कर सकते हैं और इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जैविक अनुकरण से आप क्या समझते हैं, तो सत्तर प्रतिशत उम्मीद है, मतलब कि कुछ परीक्षाओं में आया है और कुछ परीक्षाओं में नहीं भी आया। तो जैविक अनुक्रमण के बारे में आप पढ़ भी सकते हैं और इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा जो उद्देश्य, जिस भी क्वेश्चन की सबसे ज़्यादा चांस रहेगा या हंड्रेड परसेंट आने को उम्मीद रहेगी, उसको मैं आपको जरूर इशारा कर दूंगा, तो उसको जरूर तैयार करेंगे, ठीक है आप सभी।
तो यहाँ पर समाप्त होते हैं लघु उत्तरीय टाइप के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। लघु उत्तरीय में से कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं, कौन कौन से पिछले सालों में पूछे गए हैं और इनके आने की कितनी प्रतिशत उम्मीद है वो मैंने आपको बताया। अब आ जाएंगे हम खंडसा की ओर। खंडसा में आपको देखने को मिलेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, ठीक है। तो इन भी प्रश्नों का उत्तर करने से पहले आपको यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी गई, इनको पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर यही लिखा होगा कि भैया कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है और उसके लिए आपको कितने नंबर दिए जाएंगे, लिखा हुआ है, आपको पढ़ लेना है बस, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि वेगनर, जो कि एक प्रमुख विद्वान है, वेगनर के महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। तो सेम टू सेम क्वेश्चन आने की कोई गारंटी नहीं है, आप इसका आंसर तैयार भी कर सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, डिपेंड करता आपके ऊपर। समय तो तैयार कर, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन कि डेविस, डेवी की भी एक प्रमुख विद्वान है, भूगोलवेत्ता है, और पेंक, ये, ये भी प्रमुख भूगोलवेत्ता और विद्वान है। इन दोनों के द्वारा प्रस्तुत अपरदन चक्रों की तुलना कीजिए, ठीक है। तो अपरदन चक्र, ये भी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट उम्मीद नहीं है कि आएगा कि नहीं आएगा, मतलब ये आ भी सकता है भी नहीं आ सकता। तो आपके पास समय तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। हमारे पास साफ़ सुथरी बात रहती, हवा हवाई की नहीं रहती, जो कहते हैं वो फिर आपके परीक्षा में क्वेश्चन फंसेगा भी फंसेगा, इस बात को भी ध्यान रखेंगे, और जिसकी गारंटी नहीं लेंगे वो आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता। जैसे कि ये क्वेश्चन प्रस्तुत होने जा रहा है, ये क्वेश्चन गारंटी वाला है, वायुमंडल की संरचना, ठीक है, ये हमेशा फंसता है, आज तक छूटा ही नहीं, तो सिंपल सी बात है, इस बार भी आएगा। वायुमंडल की संरचना यानी कि स्ट्रक्चर एवं इसकी जो परत हैं उनके बारे में भी लिखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन दीर्घ उत्तरीय का है, और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर कम से कम आपको ढाई से कम से कम ढाई से तीन पेज लिखेंगे तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, वरना अगर आप दो डेढ़ पेज लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर नहीं दिए जाएंगे, कट कर लिए जाएंगे। कम से कम ढाई तीन तेज पेज तो लिखना है, फिर ज़्यादा चार हो जाए तो ठीक है, ठीक है, ढाई पेज से तो कम करना ही नहीं, ठीक है, और ज़्यादा ही करना है, ठीक है, कम से कम तीन से चार पेज में लिखेंगे तभी आपको पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है, नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है कि वायु राशि क्या है, वायु राशियों के वर्गीकरण की योजना प्रस्तुत कीजिए। तो वायु राशि भी क्वेश्चन हमेशा रिपीट नहीं हुआ है, कुछ परीक्षाएं हुई हैं जिसमें आया है, तो इसको हम रखेंगे साठ परसेंट वाले कैटेगरी में, मतलब साठ परसेंट चांस है कि आ सकता है, बाकी चालीस परसेंट नहीं है कि आएगा, ठीक है। तो आप लोग इसको तैयार भी कर सकते हैं और इसका आंसर इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा BA First year के फर्स्ट सेमेस्टर Geography यानी भूगोल का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, जो मेरा ओपिनियन था और जो मुझे एक्सपीरियंस है पाँच से छः सालों का, लगातार मॉडल पेपर हमसे देखे हैं हर साल के, तो मैं उसी हिसाब से आप लोगों को बता रहा हूँ कि कौन से क्वेश्चन आते हैं, कौन से ज़्यादा बार पूछे गए हैं, कौन से कम आते हैं, उनकी जानकारी आपको दी। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं कि इन प्रश्नों का उत्तर आपको कहाँ पर और कैसे मिलेगा, उसको भी सुन लीजिए, ठीक है, ताकि आप लोग इनका आंसर भी तैयार कर सकें। तो नोट कर लीजिए।
सबके मोबाइल में इंटरनेट है, है कि नहीं है, तभी आप लोग वीडियो देख रहे हैं। आपको गूगल या फिर क्रोम खोल लेना है, ठीक है। उसमें जाने के बाद आपको किसी भी प्रश्न का आंसर तैयार करना है, ठीक है। जैसे कि यू आकार की घाटी के बारे में आपको जानना है तो आप गूगल पे सर्च कर लेंगे, टाइप कर देंगे या फिर बोल देंगे कि यू आकार की घाटी, जैसे आप इतना डालेंगे आपके समस्त आंसर आ जाएगा। तो उसका आंसर पढ़ लीजिएगा और उसको स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा, ताकि आप बाद में भी गैलरी से जब भी आपके पास समय मिले तो उस स्क्रीनशॉट में जो क्वेश्चन है उसका आंसर आप पढ़ते रहें, क्वेश्चन आंसर, ठीक है। तो इसी तरह आप सभी प्रश्नों का आंसर इंटरनेट के माध्यम से सर्च करके पढ़ सकते हैं, उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अभी के लिए, ठीक है। बाकी जो जो मैंने बताया उन प्रश्नों को तो आपको विशेष करके फोकस करना है। बाकी मैं आपसे ये नहीं कहूँगा कि सारे प्रश्न तैयार करें या फिर सारे प्रश्न आएंगे ही आएंगे। जो जो आ सकते हैं, जिनके आने की ज़्यादा उम्मीद है या फिर जो पिछले वर्षों में लगातार पूछे गए हैं, उनको मैंने बताया। बाकी हमारी डेली क्लासेस चलती हैं क्वेश्चन आंसर की, तो स-, आ, मतलब कि डेली क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।